सहारा निवेशों के लिए बड़ी खबाय जाने खाते में कब तक आएगा पैसा वापस जैसा कि आप सभी जानते ही है कि हाल ही में किंदर सरकार और सहारा इंडिया कंपनी ने मिलकर वैसे तो सहार इंडिया कंपनी भारत की सबसे भरोसे मन कंपनियों में से एक थी ऐसे में अधि आप भी सहार इंडिया कंपनी के निवेशक रह चुके हैं और आप भी इस कंपनी से अपना पैसा वापस लेना चाहते हैं तो यह लेक आप के लिए बेहद मेहदवपूर है वैसे तो सहार इंडिया कंपनी भारत की सबसे भारोसे मंद कंपनियों में से एक थी लेकिन फिर इस कंपनी पर सरकार के द्वारा रोक लगा दी गई इसके चलते इस कंपनी में जिन भी लोगों ने निवेश किया था उनका पैसा इस कंपनी में ही रह गया था जिसके चलते इस कंपनी के सभी निवेशक इससे एक फ्रॉट कंपनी बताने लग गय थे कंपनी पर लगे इसी दाख को मिटाने के लिए कंपनी po सरकार के द्वारा मिलकर इसी एक refund policy की घोशना की गई है इस refund policy के अंतरगत कंपनी अपनी निवेशकों का सारा पैसा वापस लोटाने वाली है यदि आप भी सहारा इंडिया कंपनी के निवेशक हैं और आप भी अपना पूरा जूबा हुआ पैसा इस कंपनी से वापस लेना तो हमारा ये लेक इस मामले में आपकी काफी जादा मदद कर सकता है हमारे आज की इस लेक में हम आपको सहारा इंडिया पेमेंट चेक कैसे करने के बारे में बताने वाले हैं इसी के साथ ही हम आपको इस कंपनी से जड़ी कुछ अन्य जानकारी भी देने वाले हैं इसी के आपको हमारे आज के इस लेक को पूरा अंत तक बना होगा और चलिए लेक को शुरू करती हैं जिन भी लोगों ने पहले कभी सहारा इंडिया कंपनी में निवेश किया था और अब कंपनी की रिफंड पॉलिसी की ख़बरों को सुनकर वे अपना डूबा हुआ पैसा निकालन रुपियों का फंड निधारित किया गया है इसके लावा यदि फंड की राशी किसी कारण से कम भी पढ़ जाती है तो कंपनी के द्वारा और विवस्ता की जाएगी अगर आपको इस फंड योजरा के अंतरगा मिलने वाली राशी को लेकर भी कोई शंचय है तो हम आपको बताना चाहेंगी किसके अंतरगा निवेशकों को पहली किष्ट 10,000 रुपे की दी जाएगी इसके साथ में यदि किसी निवेशक का पैसा इस कंपरी में जादा निकलता है तो उसे आगे की और किष्टें भी प्रदान कराई जाएगी निवेशक को इस कंपरी से अपना पै कंपनी हुआ करती थी लेकिन फिर किसी कारण के चलते इस कंपनी को सरकार के द्वारा बंद कर दिया गया था कंपनी बंद होने से जो भी इसके निवेशक थे उन सब का पैसा इसी कंपनी में रह गया था जिसको वापस करने के लिए कंपनी के द्वारा एक रिफर्ट पोट पर आविधन करने की सलहा दी गई है।